रसोई घर का तवा कभी धन की कमी नहीं होने देगा। vastu shastra में घर की हर चीज के सही रखरखाव और उपयोग के तरीके और नियम बताए गए हैं। इनमें से कुछ नियम तो बहुत महत्वपूर्ण हैं। यदि उनका पालन ना किया जाए तो जीवन में बहुत गड़बड़ी हो सकती है। इसमें किचन से जुड़े vaastu के नियम बहुत जरूरी हैं, क्योंकि किचन में भोजन पकता है और उसी की ऊर्जा से हमारा शरीर चलता है। किचन में vaastu से जुड़ी गलतियां होना जीवन को तमाम समस्याओं से घेर देता है। आज हम किचन की एक ऐसी बेहद महत्वपूर्ण चीज तवे से जुड़े vaastu नियम जानने वाले हैं, जिसका इस्तेमाल हर घर में होता है। हर भारतीय के घर में तवा जरूर होता है। vastu shastra में तवे को बहुत जरूरी माना गया है, इसलिए तवे से जुड़े कुछ vaastu नियम भी बनाए गए हैं जिनका पालन करना चाहिए। आइए जानते हैं। पहला, रसोई में यदि तवा रोटी बनने के बाद ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो इससे घर के मुखिया या पति की सेहत खराब होती है। इसलिए याद रखें, जब भी तवा या कढ़ाई आप प्रयोग करें उसे अच्छे से धोकर सुखाकर रखें। दूसरा, यदि घर में पति या बच्चे नशे की लत के शिकार हैं तो इसका मीनिंग यह है कि घर में बर्तनों को रखने का तरीका सही नहीं है। राहु के बुरे प्रकोप के कारण ऐसा होता है। रात में कभी भी तवा बेसन में न रहने दें, उसे धोकर ही रखें। रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा ना छोड़ें। सुबह जब भी पहली बार तवे को गैस पर रखें, उस पर नमक डाल दें। गरम तवे पर नमक डालने से vaastu दोष दूर होता है। नमक सादा होना चाहिए, उसमें मिर्च या हल्दी ना हो। तीसरा, तवे पर सबसे पहले जो भी रोटी बनाएं उसे गाय को दें, यह नियम बना लें। पहली रोटी जानवर के लिए ही होनी चाहिए, इससे घर में विपदा नहीं आती। साथ ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है। घर में जब तवे का उपयोग ना हो तो तब उसे ऐसे रखें कि वह सबकी नज़र में ना आए। तवे पर बाहरी लोगों की नज़र बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए। तवे को साफ कर अंदर की ओर रखें। चौथा, तवे या कढ़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है। तवा और कढ़ाई जहां खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखना चाहिए।
पांचवा टिप्स, तवे को कभी भी गैस के ऊपर रखकर नहीं छोड़ना चाहिए। चूल्हे पर काम खत्म होने के बाद तवा भी हटा दें। छठा, गरम तवे पर कभी भी पानी न डालें, क्योंकि इससे निकलने वाली आवाज़ आपके जीवन में मुश्किलों का कारण बन सकती है। सातवां, तवा हमेशा साफ और चमका कर रखें, क्योंकि ये आपकी किस्मत का प्रतिबिंब होता है। तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी ही निखरेगी। आठवां टिप्स, तवे या कढ़ाई को कभी भी तीखी नुकीली चीज़ों से ना खुरचें। नौवां टिप्स, तवे या कढ़ाई को कभी भी झूठा ना करें, ना ही उस पर झूठी चीज़ रखें। दसवां, जब रात को खाना बना लें तो तवे को धोकर रखें। जब सुबह खाना बनाने जाएं तो तवे को गर्म करने के बाद रोज इस्तेमाल होने वाले नमक को तवे पर डालें, परंतु इस बात का ध्यान रखें कि नमक में कोई भी अन्य पदार्थ ना मिला रहे, यानी हल्दी या लाल मिर्च ना मिला हो। अब इसके बाद सबसे पहले दो या तीन इंच की रोटी बना लें। अब इस रोटी को ऐसी जगह रख दें जहां से कोई जानवर उसे खा सके। ऐसा करने से घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है, घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। ग्यारहवां, तवा सुबह जब गैस पर रखें तो उस पर नमक जरूर डालें। गरम तवे पर नमक डालने से vastu दोष खत्म होता है, घर की नकारात्मकता दूर होती है। नमक जलाने से आपके घर में कभी भी अन्न और धन की कमी नहीं रहती। बारहवां, तवे को कभी भी उल्टा ना रखें। उल्टा तवा संकट का प्रतीक होता है। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। इस बात का खास ख्याल रखें कि गरम तवे पर कभी भी पानी ना डालें। गरम तवे पर जब पानी पड़ता है तो वो आवाज़ आपके जीवन में मुश्किलें लेकर आ सकती है। अक्सर देखने में आता है कि कुछ लोग तुरंत रोटी सेकने के बाद गरम तवे को गंदे बर्तनों में धुलने के लिए रख देते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो इस आदत को छोड़ दीजिए, क्योंकि गरम तवे पर पानी छिड़कना अच्छा नहीं माना जाता। घर में बड़े बुजुर्ग ऐसा करने से मना करते हैं। गरम तवे पर पानी छिड़कना एक अपशकुन के तौर पर देखा जाता है। गरम तवे पर पानी डालने पर जो छन की आवाज़ होती है उससे नेगेटिव एनर्जी घर में आती है। वहीं यह भी माना जाता है कि जब घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी तेरहवीं के दिन भी गरम तवे पर पानी छिड़का जाता है, इसलिए सामान्य दिनों में ऐसा करना अशुभ माना जाता है। इसके साथ ही यह भी मान्यता है कि गरम तवे पर पानी डालने से मूसलाधार बारिश होती है और ऐसी बारिश से तबाही होने का संदेश होता है। इस कारण घर के बुजुर्ग ऐसा करने को मना करते हैं। तेरहवां टिप्स, ज्योतिष में तवे का संबंध राहु से माना जाता है, इसलिए इसकी सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। हमेशा तवे को साबुन के साथ साफ पानी से धोकर ही रखना चाहिए। वहीं इस बात का भी ध्यान रखें कि तवा ऐसे स्थान पर रखा होना चाहिए कि जहां से यह बाहरी लोगों को नजर ना आए। चौदहवां टिप्स, तवे को सदैव ही लिटाकर रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखने से घर में लड़ाई होती है। इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रखें कि तवे को कभी भी गैस पर खाली नहीं छोड़ना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है कि रोटी सेकने के बाद खाली तवा गैस स्टोव पर ही ऐसे ही छोड़ देते हैं। ऐसा यदि आप भी करते हैं तो इस आदत को अभी छोड़ दीजिए। पंद्रहवां, यदि आपका तवा रोटी बनाते हुए जल जाए तो इसका इस्तेमाल ना करें। ऐसा करने से आपको धन हानि का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।